दिलीप, ये जो किरण रिजिजू ने जिस तरीके से रिएक्ट किया है, आपकी उसमें पहली प्रतिक्रिया क्या है? क्या ये आ, जिसे कहते हैं कि राहुल गांधी ने अपनी Laxman Rekha पार कर ली है, उसको उस नजर से देखेंगे, या वाकई किरण रिजिजू जो बात कह रहे हैं वो एक तरीके से एक बड़े खतरे की ओर इशारा कर रहे हैं?
मुझे लग रहा है कि सोशल मीडिया के जमाने में अभी हम जो प्रोग्राम कर रहे हैं वो कहीं भी दिख जाता है। तो सोशल मीडिया के जमाने में ये एक बात इस जगह पे, दूसरी बात दूसरी जगह पे, ये मेरे ख्याल में ये आ, जो डिस्टिंक्शन है वो चला गया। तो अभी जो राहुल गांधी पे ऊपर जो एक्यूजेशन है वो कुछ साल पहले, 10-15 साल पहले शायद हम कर सकते थे, पर अभी जो है वो instantaneous broadcast, instantaneous availability and constant sharing का जमाना है। तो मुझे नहीं लगता है कि ये कोई इतना बड़ा मुद्दा है जिसपे किरण रिजिजू टिप्पणी देके हमें संबोधित कर रहे हैं। तो ये एक रिएक्शन है, रिएक्शन स्केल में वो बहुत आगे जा चुका है जहां तक वहां अप्रोप्रिएट है।
बट दिलीप, ये देखने में आ रहा है कि राहुल गांधी अगर कोई बात कह रहे हैं तो उस पर इतना तीखी, इतनी तीखी प्रतिक्रिया देने की क्या जरूरत है? क्या इसके पीछे सिर्फ ये है कि अगर राहुल गांधी हमारी आलोचना करते हैं तो हमको भी उनको उसी भाषा में जवाब देना चाहिए, या इसके पीछे कोई नैरेटिव खड़ा करने की एक कोशिश है? दिलीप,
दो चीजें हैं, आप गवर्नमेंट में हैं, आपको डेफिनेटली थोड़ा सा और सेम्बलेंस ऑफ ऑर्डर दिखना चाहिए। ऑपोजिशन में है तो हिस्टीरिया थोड़ा सा नेचुरल है, और अगर ऑपोजिशन में आप सक्सेसफुल नहीं है तो आपका हिस्टीरिया ज्यादा ही होगा। तो मेरे ख्याल में ये सब फैक्टर्स को लेके ही रेस्पॉन्स करना चाहिए। जो गवर्नमेंट रेस्पॉन्ड करते हैं वो रेस्पॉन्स मेरे ख्याल में और रिस्पॉन्सिबिलिटी से होना चाहिए, इस तरह से नहीं।
बट दिलीप, क्या आपको लगता है कि राहुल गांधी को भी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बात करना चाहिए जब आप भारत की जमीन से बाहर जाते हैं, इंग्लैंड में जाते हैं या अमेरिका जाते हैं, कहीं भी जाते हो, और वहां अगर इस तरीके से कहें कि दरअसल देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो देश को खंड खंड कर रहे हैं, क्या ये उनकी आलोचना वहां पर जायज है या ये नेशनल जो जो जो, जो स्पिरिट है उसके खिलाफ है?
मेरे ख्याल में नेशनल स्पिरिट पे कुछ खास तो धक्का नहीं लगा है, पर हाँ, राहुल गांधी का जो स्पीचेस है वो ज्यादातर जब वो ओवरसीज है वो अंग्रेजी में बोलते हैं, वहां का जो माहौल है वो समझ के बोलते हैं, और वहां उन, उनका एक तरीका है कि वो बहुत एग्जैजरेट करके डेंजर को हाईलाइट करने का कोशिश करते हैं।
हम्म।
मुझे नहीं लगता है कि इसमें कुछ आ, खास प्रॉब्लम है या इसमें कोई खास डेंजर है, क्योंकि जो सुनने वाले हैं वो भी RAHUL GANDHI को कई बार सुन चुके हैं, तो इसलिए उनका जो आंकड़े हैं, उनका जो एंग्जाइटीज है, इन सब पे वो एक डिनोमिनेटर लगा देते हैं ताकि उस उनको पता चले कि उनका कहने का क्या कितना मान्यता है।
बिल्कुल। जय, आपको क्या लगता है, क्या दरअसल RAHUL GANDHI के इस तरीके से बयान देने से, इस तरीके की बातें करने से वाकई सरकार की छवि पर असर पड़ता है?
अ, नहीं देखिए, हमें राजनीतिक लैंडस्केप को समझना है। वे विपक्ष के नेता हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये टिप्पणियाँ अपेक्षित होती हैं। मतलब मैं अगर बड़े लोकतंत्रों की भी बात करूँ तो कभी अगर डोनाल्ड ट्रंप जो कह रहे हैं कि अब वो वापस 24 में प्रेसिडेंटशिप के लिए you know in the run है, वो जो बाइडेन के बारे में कुछ आ, बिल्कुल, अब उनकी तो थोड़ी छवि भी ऐसी है डोनाल्ड ट्रंप की, कुछ भी बोल देते, लेकिन अगर वो भी जो बाइडेन के बारे में कुछ कहेंगे तो लोग उसको you know as Dilip ji rightly pointed out, वो प्रॉपर मिर्च मसाला लगा के उसको कंज्यूम करेंगे कि भाई इतना ही इसमें से कंज्यूम करना है। तो आ, मुझे आ, लग रहा है कि उन्होंने अपने विपक्ष के आ, नेता के हिसाब से जो स्टेटमेंट देना था दे दिया। केवल कहीं ना कहीं वो लोकेशनल एक कॉन्टेक्स्ट उसका हो जाता है कि यहाँ पे कहा, लंदन में कहा, न्यूयॉर्क में कहा, वो लोकेशनल कॉन्टेक्स्ट की नाजुकता को जरा बैलेंस करना मुझे इसमें उतना ही मुद्दा दिख रहा है।
नहीं, आपने कहा इतना ही मुद्दा दिख रहा है, बट सरकार जिस तरीके से रिएक्ट कर रही, सरकार दरअसल ये कहना चाहती है कि आप देश की जमीन से बाहर जब जाते हैं और आप इस तरीके की बातें करते हैं तो आप मोदी सरकार की आलोचना नहीं कर रहे होते, दरअसल आप भारत की छवि को खराब कर रहे होते। क्या दोनों चीजें मिक्सअप हो रही हैं? क्या विदेश जाने के बाद किसी भी शख्स को अपने देश के बारे में, अपने देश की सरकार के बारे में तीखी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, चाहे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो या सीनियर लीडर हो?
देखिए, जब आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनते हैं, आप एक अनरिटन प्रोटोकॉल ऑफ स्टेटमेंटशिप से बाइंड होते हैं। इट्स एन अनरिटन प्रोटोकॉल कि आप यहाँ पे इस इस बारे में बोलेंगे, वहाँ पे उस बारे में बोलेंगे, यहाँ पे इस सीमा में बोलेंगे। बहुत बार क्या होता है, ये तो बिल्कुल एक सॉर्ट ऑफ अनऑफिशियल विजिट जैसा था, लेकिन बहुत बार विजिट्स भी ऑफिशियल होती है। जैसे कि नरसिम्हा राव सरकार के समय जब यूएन में कश्मीर का मुद्दा डिस्कस हुआ तो नरसिम्हा राव सरकार ने अटल बिहारी वाजपेयी और फरूक अब्दुल्ला को एक ही पैनल में भेजा, वो दोनों साथ में गए। तो बहुत बार ऐसा होता है कि आप जिस संदर्भ में जा रहे हो उसके प्रोटोकॉल के हिसाब से भी आपको बोलना है, आपकी पर्सनल विजिट है उस प्रोटोकॉल के हिसाब से बोलना है।
एक चीज केवल हो जाती है कि जब आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हो तो आपका जो स्टेटमेंट होता है उसका दायरा हमेशा बड़ा माना जाता है जब आप विदेश में होते हो, खास करके। It's more or less like a statement of an official of the government of India, वैसा उसका दायरा माना जाता है। तो इसलिए कहीं ना कहीं उन सीमाओं को डेलिकेटली बैलेंस करना पड़ता है, and I think that is is the real issue.
आ, तो आपको लगता है कि राहुल गांधी ने Laxman Rekha cross की या सरकार ओवर रिएक्ट कर रही? जय।
देखिए, मैं दोनों चीजें मानता हूं, क्योंकि अब हम एक अलग एरा में जी रहे हैं। जैसे दिलीप चेरियन जी ने बताया कि everything is constant, everything is live, everything is real time. So on both the sides of any opposition also, you know, everything is constant, real time. And I think Dilip Cherian ji ने बहुत अच्छी तरह बताया that the boundaries have vanished. अब कोई ऐसे सरहद या सीमा नहीं रही कि आपने लंदन में बोला, आपने यहां बोला। पहले बहुत अलग-अलग होता था कि आपने यहां कहा तो इस अखबार में आया, केवल उस लोकल अखबार में आया, उसका अर्थ केवल इतना है, इस ऑडियंस के लिए है। वहां कहा, जैसे उमा भारती जी अयोध्या आंदोलन के समय अमेरिका में जाके भाषण देती थी, अच्छा उन्होंने वहां कहा है वो उस ऑडियंस के लिए। अब वो कहीं ना कहीं वो डोमेस्टिक एंड आउटसाइड का स्पीकरशिप का लोकेशन वो एक ब्लर हो गया है, और डोमेस्टिक और आउटसाइड का रिएक्शन का लोकेशन इसलिए ब्लर हो गया है। तो कहीं ना कहीं इसलिए अब अ, अ, कल समझो कहीं सरकारें बदली, कुछ राज्य में सरकारें बदली या समझो केंद्र में सरकारें बदली, और अगर ऐसा ही, अ, ऐसी भूमिका तब किसी विपक्ष के नेता ने की तो मैं अचंभित नहीं हूंगा कि तब अगर कांग्रेस के नेताओं ने भी ऐसी प्रतिक्रिया यहां पे दी। ये वो पूरा blurring of locational identity and perspective, location and context दोनों की ब्लरिंग अब रियल टाइम मीडिया की वजह से हो गई है। ये कहीं ना कहीं उसका आउटकम है।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।